हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का gs_crux में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Supreme Court के बारे में। तो Supreme Court में के बारे में देखें तो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में हम देखते हैं कि यहाँ पे जो है आ, ये जो है कोर्ट्स अलग-अलग होती हैं, यानी कि हाई कोर्ट जो होती हैं ये अलग होती हैं और Supreme Court जो है अलग होती है। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम होता है, यानी कि Supreme Court जो है टॉप पे होती है और हाई कोर्ट जो है उसके नीचे होता है। हाई कोर्ट के अंदर जो है और भी जो है सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होती हैं, जैसे कि जो है सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो या फिर जो है हम मुंसिफ के बारे में देखते हैं, चीफ जुडिशियल ये ऑफिसर के बारे में देखते हैं, ये सारे पोस्ट जो होते हैं ये नीचे होते हैं हाई कोर्ट के। तो यहाँ जो है हम देखते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं, अदर लोअर कोर्ट्स होते हैं जो इसके नीचे होते हैं। सिंगल सिस्टम जो कोर्ट्स का था ये अडॉप्ट किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से, और इससे जो है हमने इस्टेब्लिश किया इस तरह के इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम को। यूएस में हम देखें तो वहाँ पे फेडरल लॉज जो है इन्फोर्स होते हैं, फेडरल जुडिशरी होती है, जहाँ स्टेट लॉज जो है स्टेट जुडिशरी से इम्प्लीमेंट होते हैं और सेंटर के लॉज जो है हाई कोर्ट के द्वारा इन्फोर्स होते हैं। इसीलिए वहाँ की जो जुडिशरी है उसको डबल सिस्टम ऑफ कोर्ट कहा जाता है, one for the centre and the other for the state. तो वहाँ जो है सेंटर और स्टेट के लिए अलग-अलग जो है ये जुडिशरी होती है। To sum up, India, although a federal country like the USA, has a unified judiciary. तो यहाँ पे जो है हम देखते हैं कि हम भी एक फेडरल जो है कंट्री हैं, लेकिन हमने यूनिफाइड जुडिशरी को रखा है, एक वन सिस्टम जो है रखा है, जहाँ से फंडामेंटल लॉ और जस्टिस को जो है डिलीवर किया जाता है। Supreme Court of India जो है इनाग्रेट किया गया था ट्वेंटी ट्वेंटी एट जनवरी 1950 को, और यहाँ जो फेडरल कोर्ट जो है बनाया गया, स्टैब्लिश किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंडर में। और Supreme Court को जो है ज़्यादा जो है हमने इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, इसके पास जो है ज़्यादा पावर दी गई, और ये हायरार्की था, इसके नीचे हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और लोअर कोर्ट को जो है हमने रखा था। This is because Supreme Court has replaced the British Privy Council as the highest court of appeal. तो यहाँ ब्रिटिश प्रिवी काउंसिल को जो है हमने रिप्लेस कराया था Supreme Court से, इसलिए जो है वो सबसे ऊपर था, उसके नीचे जो है ऐसे करके हमने इसको अरेंज कर रखा था उसी सिस्टम में। तो आर्टिकल 124 से 147 में जो है पार्ट 5 में हम देखते हैं Supreme Court के बारे में। अब कॉन्स्टिट्यूशन डील करता है इसमें कि इसके ऑर्गेनाइजेशन कैसे होंगे, इंडिपेंडेंस हम कितना इनको देंगे, ज्यूरिडिक्शन क्या होगा इनका, इसके बाद जो है ज्यूरिडिक्शन क्या होगा इनका, फिर जो है पावर्स कितने होंगे, प्रोसीजर क्या होगा इनका, तो ये सारी चीज़ें जो है ये इन आर्टिकल में लिखे गए हैं। अब देखें कंपोजिशन और अपॉइंटमेंट के बारे में, तो एट प्रेजेंट में Supreme Court जो है ये 34 जजेज हैं, यहाँ पे एक चीफ जस्टिस होते हैं और 33 जो है 33 जो है जजेज होते हैं। तो एक चीफ जस्टिस और 33 जजेज।
2019 में जो है सेंटर ने ये नंबर जो है इंक्रीज किया था, जो कि 31 टू 33 हो गया था। तो पहले 31 जजेस हुआ करते था, अभी जो है 33 जजेस हो गए हैं। तो इस तरह से जो है हमने इसको बढ़ाया। This followed the enactment of the Supreme Court Number of जजेस अमेंडमेंट एक्ट 2019। तो इस Supreme Court Number of जजेस अमेंडमेंट एक्ट 2019 के थ्रू जो है इस इन सीट्स को जो है बढ़ाया गया। ये बहुत बार हो चुका है कि ये सीट्स को जो है हम धीरे धीरे बढ़ाते जाते हैं। ओरिजिनली अगर हम स्ट्रेंथ देखें कॉन्स्टिट्यूशन में जो है ओरिजिनली जो Supreme Court की जो स्ट्रेंथ को लिखा गया वो थी एट, वो एट जो है जजेस हुआ करते थे और वन चीफ जस्टिस होता था। तो इसमें जो है क्या था कि वन चीफ जस्टिस और सात जो है जजेस होते थे और इस तरह से आठ जजेस को हमने जो है ओरिजिनली इस चीज़ को स्ट्रेंथ को Supreme Court की रखा था। पार्लियामेंट ने जो है इसको इंक्रीज किया और जो है प्रोग्रेसिवली इसको इंक्रीज किया, दस कर दिया और दस जो है 1956 में किया गया, फिर जो है 1960 में 13 किया गया और फिर इसको 17 किया गया 1977 में और फिर 25 किया गया 1986 में, फिर जो है 30 किया गया 2008 में और 33 कर दिया जाएगा कर दिया गया 2019 में। तो इस तरह से जो है ये धीरे धीरे हमने जजेज की संख्या को बढ़ाते गए। अपॉइंटमेंट जजेज की देखें तो जजेज ऑफ Supreme Court जो है अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट द्वारा। चीफ जस्टिस को जो है अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट और वो कंसल्ट करते हैं with such जजेस of Supreme Court and High Court as he deems necessary. जितने नंबर जो है उनको लगता है नेसेसरी है आ, उससे जो है ये Supreme Court के जज से या फिर जो है हाई कोर्ट के जज से जो है आ, ये नेसेसरी लगता है उससे जो है कंसल्ट करेंगे। ये अपॉइंटमेंट ऑफ जज में जो है ये प्रोसीजर लिखा गया। The other जजेस are appointed by president after consultation with the chief justice and such other जजेस of the Supreme Court and the High Court as he deems necessary. तो जो अदर जजेज हैं, चीफ जस्टिस के अलावा जो जजेज हैं, उनका अपॉइंटमेंट भी प्रेसिडेंट ही करेंगे, लेकिन ये कंसल्ट करेंगे किससे? चीफ जस्टिस से। और अदर जजेज जो है Supreme Court के, वो जितने जजेज चाहें उतने जजेस से, और हाई कोर्ट के जजेस से जितना वो चाहें उतनी, जितनी जो है उस समय उस रिक्वायरमेंट है उस समय की, आ, उस हिसाब से जो है ये नेसेसरी समझेंगे, उस उतने जो है जजेस से अपॉइंटमेंट ये जो है कंसल्ट करेंगे और जाकर फिर अपॉइंटमेंट होगा। Consultation with the chief justice is obligatory in the case of appointment of जज अदर देन चीफ जस्टिस। दो कंसल्टेशन होगा चीफ जस्टिस चीफ जस्टिस से, वो ऑब्लिगेटरी होगा, कंपलसरी होगा, और अपॉइंटमेंट जो जजेज किए जा रहे हैं उसके लिए other than chief justice, chief justice के अलावा जिनका अपॉइंटमेंट हो रहा है तो वो ऑब्लिगेटरी होगा इनका कंसल्टेशन लेना चीफ जस्टिस का। फिर कंट्रोवर्सी कैसे आई कंसल्टेशन में, तो Supreme Court has given different interpretation of the word consultation. अब कंसल्टेशन लेने का मतलब क्या हुआ भाई, आप कंसल्टेशन ले रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? तो कंसल्टेशन में ये फर्स्ट जज केस में 1982 में ये आया कि the court held that consultation does not mean concurrence and it only implies exchange of views. Concurrence नहीं भाई, इसका मतलब कि आप जो है जो व्यूज़ उसके ले रहे हैं, ऐसा नहीं कि उसी चीज़ को आप इम्प्लीमेंट करेंगे, बस आप सलाह ले रहे हैं और उसको इम्प्लीमेंट करना आपके ऊपर है। फर्स्ट जज केस में जो है कहा गया कि आप जो कंसल्ट कर रहे हैं वो बस एक सलाह ले रहे हैं, वो कंपलसरी नहीं है कि आप उस सलाह को माने ही। बट इन सेकेंड जज केस 1993 में जो है आया, उसमें कोर्ट ने कहा, उसको रिवर्स किया और कहा कि जो आप जो है कंसल्टेशन ले रहे हैं वो कॉन्करेंस होगा, यानी कि आपको जो है उस बात को माननी होगी। इसीलिए जो है तब से सेकंड जज केस से क्या हुआ कि hence it ruled that the advice tendered by chief justice of India is binding on the president in the matters of appointment of जज ऑफ the Supreme Court. तो अब Supreme Court के जज के अपॉइंटमेंट में जो है ये जो एडवाइस था वो जो है बाइंडिंग हो गया सेकेंड जज केस में। फिर आगे क्या हुआ, but the chief justice would tender his advice on the matter after consultation two of his senior most colleague. तो ये कहा गया कि जो चीफ जस्टिस होंगे ये जो एडवाइस लेंगे उसमें जो है ये दो सीनियर मोस्ट जो जज होंगे उससे जो है सलाह लेंगे। Similarly in the third जज केस 1999, 1998 में आया, इसमें कहा गया, कोर्ट ने जो है ये कहा कि कंसल्टेशन जो प्रोसेस आप अडॉप्ट कर रहे हैं उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है ये कंसल्ट करेंगे प्लूरेलिटी जजेस, यानी कि कई सारे जजेस से जो है ये अपनी सलाह लेंगे, जिसमें जो है इनका सोल ओपिनियन जो है काम नहीं करेगा। और कंसल्टेशन प्रोसेस में किससे कंसल्ट करेंगे भाई? He should consult a collegium of four senior judges of the Supreme Court, and even if two judges give an adverse opinion, he should not send the recommendation to the government. अगर यहाँ पे जो है चार जजेस से, ये सीनियर मोस्ट जजेस से जो है सलाह लेते हैं, कोलिजियम में जो है ये चार सीनियर मोस्ट जजेस हैं वहाँ से सलाह लेते हैं और वो जो सलाह देते हैं उसको जो है फॉलो करेंगे। अगर दो जजेस उसमें से जो है एडवर्स ओपिनियन देते हैं, उल्टा ओपिनियन जो है देते हैं, तो उस सलाह को जो है माना नहीं जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। The court held that the recommendation made by Chief Justice of India without com- uh, complying with the norms and requirement of the consultation process are not binding on the government. तो जब तक जो है ये कंसल्ट नहीं करेंगे तब तक ये बाइंडिंग नहीं होगा, बाइंडिंग नहीं होगा। जब ये कंसल्ट करेंगे और जो सलाह दी जाएगी वही सलाह को जो है मानेंगे और इस तरह से इस चीज़ को जो है हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे। नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2014 में क्या किया गया कि एनजेएसी जो है ये लाया, एनजेएसी को लाया गया, national judicial appointment commission act 2014 में आया और इसने जो है कोलिजियम सिस्टम को जो है रिप्लेस किया। अब जजेज की अपॉइंटमेंट जो होती थी ये अब एनजेएसी जो है नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन से होने लगी।
लेकिन 2015 में Supreme Court ने इसको जो है 99th constitutional amendment act को और जो है एनजेएसी को जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया और बताया कि अर्लियर जो कोलिजियम सिस्टम था वही ऑपरेटिव होगा, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। This word is what delivered by the Supreme Court in the fourth जज केस। ये वर्डिक्ट जो है फोर्थ जज केस 2015 में जो है सुनाया गया और कोर्ट जो है नए सिस्टम एनजेएसी को जो है ख़त्म किया और जो है फिर से वही कोलिजियम सिस्टम शुरू हो गया। अब अपॉइंटमेंट देखें चीफ जस्टिस का तो 1950 से 1973 तक जो है ये प्रैक्टिस किया जाता था कि सीनियर मोस्ट जो जजेज होते थे Supreme Court को, उनको हम chief justice of India appoint कर देते थे। लेकिन हुआ यूँ कि इसको वायलेट किया गया 1973 में, ए एन रे को जो है अपॉइंट कर दिया गया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और तीन सीनियर मोस्ट जजेज को जो है इन्होंने सप्रेस कर दिया। अगेन इन 1977 ऐसा ही कुछ हुआ। यहाँ क्या हुआ, एम यू बेग थे जिन्हें अपॉइंट किया गया chief justice of India by superseding the then senior most जजेज। तो सीनियर मोस्ट जजेज को जो है सुपरसीड करते हुए फिर से एम यू बेग को जो है बना दिया गया chief justice of India. This discretion of the government was curtailed by the Supreme Court. अब इस डिस्क्रिप्शन को जो है Supreme Court ने कर्टेल किया। इसके बाद जो है क्या हुआ, इसके बाद क्या हुआ कि सेकेंड जज केस आया। सेकेंड जज केस 1993 में आया। इसमें कहा गया कि Supreme Court rule that the senior most जज of the Supreme Court should alone be appointed to the office of the chief justice of India. तो सीनियर मोस्ट जो जज हो गए Supreme Court के, वो ही जो है अपॉइंट किए जाएंगे as a chief justice of India, और जो है इसमें जो है कोई और लूपहोल नहीं होगा कि आप जज छोड़कर उसको नीचे के जजेज को अपॉइंट कर दे रहे हैं। क्लासिक क्वालिफिकेशन और ओथ सैलरीज के बारे में देखें तो जजेज जो होंगे इसकी क्या, क्या क्वालिफिकेशन इनकी होगी, तो जजेज ऑफ Supreme Court की क्वालिफिकेशन यदि देखें तो सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए। जज ऑफ हाई कोर्ट जो है, हाई कोर्ट में जो है आ, ये दस साल, पाँच साल के लिए जो है प्रैक्टिस करते होने रहने चाहिए। ये ऐसा नहीं है कि किसी एक ही कोर्ट में रहे, सक्सेशन में किसी भी हाई कोर्ट में पाँच साल तक ये जो है अपना जो है प्रैक्टिस किए हुए हैं, या फिर जो है इन्होंने एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट में सक्सेशन में जो है ये दस साल के लिए एडवोकेट रहे हों, या फिर कोई डिस्टिंग्विश जूरिस्ट है जो कि प्रेसिडेंट के नज़र में जो है एक डिस्टिंग्विश जूरिस्ट हैं, यानी कि अच्छे जानकार हैं, उनको यहाँ जज अपॉइंट किया जा सकता है। From the above, it is clear that the consultation has not prescribed a minimum age for appointment as a judge of the Supreme Court. तो यहाँ जो है ये क्लियर होना चाहिए कि जो हम अपॉइंटमेंट कर रहे हैं वहाँ कोई मिनिमम एज नहीं है अपॉइंटमेंट की। यहाँ जो जज ऑफ Supreme Court को अपॉइंट किया जाएगा उसके लिए कोई भी एक मिनिमम एज नहीं है। ओथ्स और अफर्मेशन के बारे में यदि हम देखें, ओथ्स एंड अफर्मेशन के बारे में यदि देखें तो पर्सन जो अपॉइंट होगा जज ऑफ Supreme Court, वो जो है अपने ऑफिस में एंटर करने से पहले ओथ लेगा, ओथ लेगा प्रेसिडेंट के सामने। प्रेसिडेंट जो होंगे या फिर प्रेसिडेंट किसी और को भी अपॉइंट करेंगे तो उनके सामने जो है ओथ लेंगे, और ये ओथ लेंगे कि to bear true faith and allegiance to the constitution of India, यानी कि गरिमा जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बनाए रखेंगे, और to uphold the sovereignty and integrity of India, sovereignty और इंटीग्रिटी इंडिया की बनाए रखेंगे, और duly to duly and faithfully And the best of his ability, knowledge and judgment perform the duties of the office without fear or favor, affection or ill, ill will and to uphold the constitution and the laws. तो ये जो है फैथफुली बिल्कुल जो है अपने एबिलिटी अपने नॉलेज से जो है जजमेंट देंगे। किसी भी फियर में, किसी भी फेवर में, किसी भी इल विल में जो है अपने जो है डिसीजन नहीं लेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के लॉज को जो है ये अपहोल्ड करेंगे। सैलरीज और अलाउंसेस के बारे में देखें, सैलरी सैलरीज और अलाउंसेज जो है आ, इनके प्रिविलेजेस जो है, लीव्स, पेंशन जो है, ये जज ऑफ Supreme Court का जो डिटरमाइन करेगा पार्लियामेंट। तो ये पार्लियामेंट जो है सैलरीज वगैरह जो है इनको डिटरमाइन करने करेगा। They can not be varied to the disadvantage after his appointment. तो जब इनका अपॉइंटमेंट होता है उसके बाद जो है इनको जो है कम नहीं किया जाता, इनके डिसएडवांटेज नहीं किए जा सकते हैं, इनको जो है आ, कुछ जो है कम नहीं नहीं की जा सकती इनकी सैलरीज या फिर जो भी इनको सर्विसेज दी जा रही है, बशर्ते कि वहाँ फाइनेंशियल इमरजेंसी ना लगी हो। फाइनेंशियल इमरजेंसी लगेगी तो सैलरीज कम की जा सकती है। इन 2018 सैलरीज को इनकी इंक्रीज की गई भाई। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सैलरी को एक लाख से two point two point eight zero lakh यानी कि 2.8 लाख जो है ये पर मंथ सैलरी कर, कर दी गई और जजेस की सैलरी जो है नब्बे हज़ार से 2.5 लाख रुपीज़ जो है ये पर मंथ कर दी गई। तो इनको जो है कुछ संपटरी अलाउंस भी दी जाती है, कुछ इंटरटेनमेंट अलाउंस दी जाती है जिसके थ्रू जो है ये अपनी चीज़ों को फैसिलिटेट करते हैं। मेडिकल कार्ड, टेलीफोन सुविधाएँ सारे मिलती हैं। रिटायर्ड होंगे तो जो चीज़ जितनी उनकी सैलरी होगी उसका पचास परसेंट जो है इनको आ, पेंशन के रूप में सैलरी मिलेगी। अगर हम टेन्योर और रिमूवल के बारे में देखें तो टेन्योर जो जज का होता है ये फिक्स नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन ने फिक्स नहीं किया है टेन्योर को, जज Supreme Court के टेन्योर को जो है कोई फिक्स नहीं किया गया। इसके तीन प्रोविजंस है भाई। आ, ये जो है 65 ईयर के एज तक जो है ये अटेंड कर सकते हैं यहाँ पे। 65 ईयर के बाद जो है इनको रिटायरमेंट जो है मिलेगी और ये जब चाहे तब जो है रिज़ाइन कर सकते हैं प्रेसिडेंट को अपनी जो है रेजिग्नेशन लेटर देकर, और इनको जो है रिमूव किया जा सकता है इनके ऑफिस से पार्लियामेंट के रिकमेंडेशन के बाद। अब देखते हैं कि रिमूवल कैसे किया जाएगा भाई, जज ऑफ Supreme Court को किस प्रकार जो है रिमूव किया जाएगा। तो जज ऑफ Supreme Court को रिमूव करने के लिए जो है आपको जो है ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट होगा और इस तरह से जो है इनको रिमूव कर दिया जाएगा। इसके पीछे बहुत सारे प्रोसीजर हैं, इसीलिए आज तक किसी जज को जो है रिमूव नहीं कर पाया गया है। तो president can issue the removal order only after the address by the parliament has been presented to him in the same session for such removal. तो पार्लियामेंट में चीज़ें आएंगी और जो है ये पार्लियामेंट से चीज़ें पास होंगी तब जाकर प्रेसिडेंट जो है उसको एड्रेस करेंगे। The address, the address must be supported by special majority of each house of parliament. तो स्पेशल मेजोरिटी से जो है ये चीज़ें आएंगी, यानी कि जो है Majority of the total membership of the house and the majority of not less than two third of the members of that house present and voting. The ground of removal are two. दो ग्राउंड पे जो है इनको रिमूव किया जाएगा। पहली बात कि प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी, ये दो ग्राउंड पे जो है जजेज को रिपॉइंट जो है रिमूव किया जा सकता है। इसके बाद हम जजेज इंक्वायरी एक्ट से जो है क्वेश्चन खूब आते हैं भाई, इसको याद करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जजेज इंक्वायरी एक्ट 1968 जो है यहाँ से हमें चीज़ों को देखना होगा कि किस प्रकार जो है जजेज ऑफ Supreme Court को जो है रिमूवल प्रोसेस को जो है लिखा गया है, इंपीचमेंट प्रोसेस को जो है लिखा गया है। तो इसमें सबसे पहले पॉइंट ये है कि जो रिमूवल होगा उसके लिए मोशन आएगा, हंड्रेड मेंबर्स जो है सपोर्ट करेंगे लोकसभा में और पचास मेंबर जो है सपोर्ट करेंगे राज्यसभा में, तब जाकर जो है ये इनिशिएशन होगा। ये जो है दिया जाएगा स्पीकर ऑफ ये स्पीकर या चेयरमैन को दिया जाएगा और स्पीकर या चेयरमैन जो है उसको एडमिट करें उस मोशन को तो ठीक है, अगर वो रिफ्यूज़ कर देते हैं तो आगे प्रोसीजर नहीं बढ़ेगा, भले वहाँ पे हंड्रेड और पचास मेंबर का सपोर्ट हो। तो Supreme Court चेयरमैन के ऊपर जो है इस तरह इस चीज़ को जो है आ, जो है ये, ये डिपेंड करता है Supreme Court जो स्पीकर या चेयरमैन है उसके ऊपर जो है डिपेंड करता है कि ये आगे प्रोसीजर को बढ़ाएंगे या नहीं करेंगे। अगर वो एडमिट करते हैं तो यहाँ पे जो है एक स्पीकर जो है या फिर चेयरमैन जो है कॉन्स्टिट्यूट करेंगे एक कमेटी, तीन मेंबर्स की कमेटी होगी जो कि इसमें जांच करेगी। कमेटी में कौन-कौन होगा तो chief justice of chief justice होंगे या फिर जो है जज ऑफ Supreme Court होंगे। दूसरी चीज़ कि chief justice of high court होंगे, किसी भी चीफ जस्टिस के जो है हाई कोर्ट को ले लेंगे, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ले लेंगे और एक डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होगा जो कि इनमें जो है ये जांच करने वाले हैं। If the committee find the judge to be guilty of misbehavior or suffering an incapacity, the house can take up the consideration of the motion. अगर जो है यहाँ पे इनको लगता है कि मिसबिहेवियर जो है इन्होंने किया है या फिर इनकैपेसिटी है इनकी, तो गिल्टी अगर पाई जाती है तो हाउस में जो है फिर कंसिडरेशन लिया जाएगा और हाउस में क्या होगा कि स्पेशल मेजोरिटी से उस चीज़ को पास की जाएगी और वहाँ से जब चीज़ें फाइनल होंगी तो फाइनली प्रेसिडेंट जो है उनको रिमूवल के प्रोसेस से हटा देंगे। ये याद रखिएगा, it is interestingly interesting to know that no जज of the Supreme Court has been impeached so far. तो अब तक जो है कोई भी जज को Supreme Court के रिमूव नहीं किया गया है। फर्स्ट केस जो है इम्पीचमेंट का वी रामास्वामी के जो है समय इनिशिएट हुआ था 1991 से 1993 के बीच में था, लेकिन यहाँ पे जो है इंक्वायरी कमेटी ने जो है यहाँ इंक्वायरी कमेटी ने इनकी गिल्टी मिसबिहेवियर भी पाया, लेकिन जो है इनको रिमूव नहीं किया गया क्योंकि इस मोशन को जो है लोकसभा में डिफीट कर दिया गया। कांग्रेस पार्टी ने जो है इसमें वोटिंग नहीं की थी, इसीलिए जो है यहाँ पे वी रामास्वामी जो है बच गए और इनको हटाया नहीं गया। अब एक्टिंग और एडहॉक और रिटायर्ड जजेस क्या है भाई? जो acting chief acting chief justice हैं ये प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकते हैं, जज ऑफ Supreme Court को जो है ये एक्टिंग चीफ जस्टिस अपॉइंट कर सकते हैं। कब अपॉइंट कर सकते हैं? जब चीफ जस्टिस की सीट जो है वैकेंट हो, टेम्पररी एब्सेंट हो किसी कारणों से, या फिर अपनी पर, अपनी जो आ, ये ड्यूटीज़ है उसको परफॉर्म करने में जो है अनेबल है, वो जो है ठीक नहीं हो तो जो है अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं तो भी जो है ये एक्टिंग चीफ जस्टिस अपॉइंट किए जा सकते हैं।
अब एडॉक जज जो है ये क्या होते हैं? जब एडॉक जज तब अपॉइंट किए जाते हैं जब कोरम नहीं होता है, परमानेंट जज जो हाउस में है उसमें कोरम ना हो तो एक जो है एडॉक जज ये लोग अपॉइंट कर सकते हैं। तो lack of quorum of the permanent जजेस to hold और continue any session of the Supreme Court, अगर जो है यहाँ पे हम देखें कि कोरम ना हो तो ये जो है अपॉइंट करते हैं इनको। और वहाँ पे क्या होता है, chief justice of India appoint करते हैं जजेस of high court as an ad hoc जज ऑफ the Supreme Court. तो जजेस ऑफ हाई कोर्ट को जो है एडॉक जो है जज हम Supreme Court के जो है अपॉइंट करते हैं एक टेम्पररी पीरियड के लिए। He can do so only after consultation with the chief justice of the high court concern and with the previous consent of the president. President से कंसर्न लेंगे और उस हाई कोर्ट, जिस हाई कोर्ट का जज है उसके चीफ जस्टिस से जो है आप कंसेंट लेंगे, तब जाकर जो है आप इसको एडॉक जज बनाएंगे। जज so appointed should be qualified for appointment as a जज ऑफ the Supreme Court. तो जो है वो क्वालिफाइड होना चाहिए अपॉइंटमेंट के लिए एज ए जज of Supreme Court. It is the duty of the जज so appoint to attend the sitting of the Supreme Court. ये ड्यूटी है जज की कि जो है आ, वो आ, जो है अटेंड करे सिटिंग Supreme Court की। In priority to other duties of his office, जो भी इनकी प्रायोरिटी है उसको छोड़कर जो है ये Supreme Court के आ, आ, जो है यहाँ अपॉइंट किया गया है उसकी सिटिंग को जो है वहाँ पे अटेंड करे। While so attending he enjoys all the jurisdiction powers and privileges of a जज ऑफ the Supreme Court. तो सारे प्रिविलेजेस जो है उसको एज ए Supreme Court जज ही मिलेंगी, ये प्रावधान जो है इसमें लिखा गया है। फिर रिटायर्ड जज के बारे में देखिए तो एनी एट एनी टाइम जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं किसी रिटायर्ड जज को, Supreme Court का हो या फिर रिटायर्ड जज हाई कोर्ट का हो, जो कि क्वालिफाइड हो अपॉइंटमेंट के लिए, उसको जो है यहाँ पे जज एज ए जज जो है Supreme Court का अपॉइंट किया जा सकता है। To act as the जज of the Supreme Court for temporary period, तो एक टेम्पररी पीरियड के लिए जो है इनको बुलाया जा सकता है। He can do so only with the previous consent of the president and also of the person to be appointed. तो यहाँ पे जो है ये प्रीवियस जो है कंसेंट होगा प्रेसिडेंट का और जिस पर्सन को आप अपॉइंट कर रहे हैं उसकी भी कंसेंट होनी चाहिए। सच अ जज is entitled to such allowance as the president may determine. तो उनको जो है जो अलाउंसेस मिलेंगे वो प्रेसिडेंट जितना डिटरमाइन करेंगे उतनी जो है अलाउंसेस उनको मिलेंगे। He will also enjoy all the jurisdiction powers and privileges of a जज ऑफ Supreme Court. तो सारे जो प्रिविलेजेस हैं, जो जो जुरिडिक्शन है इनके, वो सारे जो है एज ए Supreme Court के जज इतनी ही मिलेगी। But he will not otherwise be deemed to be जज ऑफ the Supreme Court. लेकिन जो है इनको जज ऑफ Supreme Court नहीं माना जाएगा, ये रिटायर्ड जज की कंडीशन है। इसके बाद देखें सीट्स और प्रोसीजर। तो सीट्स जो है जहां चाहे वहां जो है एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है डिक्लेयर कर सकता है किसी का, किसी भी प्लेस को। कॉन्स्टिट्यूशन ने जो है दिल्ली को सीट जो है Supreme Court का डिक्लेयर किया है और यहाँ जो है It also authorized the Chief Justice of India to appoint other places or places as seat of the Supreme Court. कुछ अदर प्लेसेस को जो है ये अपॉइंट कर सकते हैं। Chief justice of India authorise है कि ये जो है अपनी ये जो है सीट Supreme Court की अलग जगह लगा सकते हैं। He can take decision in this regard only with the approval of the president. President से अप्रूवल लेके ये कहीं पे भी सीट लगा सकते हैं। This provision is only optional and not compulsory. तो ये ऑप्शनल है, कंपलसरी है नहीं कि कहीं पे भी लगाएंगे। This means that no court can give any direction either to the president or to the chief justice to appoint any other place as a seat of Supreme Court. तो यहाँ जो है ऐसा नहीं है कि कोई कोर्ट जो है इनको डायरेक्शन देगी कि आप जो है प्रेसिडेंट को कहेंगे, प्रेसिडेंट जो है कहेंगे कि जो है एज अ सीट जो है कहीं पे इसको लगाया जाए, तो ये जो है ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये जो है कंपलसरी नहीं है, इस बात को ध्यान रखिए, ये ऑप्शनल है। इसके बाद हम देखते हैं procedure of the court. Procedure of the court में देखें तो Supreme Court जो है can with the approval of the president make rules for for regulating general generally the practice and procedure of the court. तो जो भी जो कोर्ट का प्रोसीजर है उसको जो है प्रेसिडेंट के अप्रूवल के बाद जो है इसको रूल्स एंड रेगुलेशन जो है बनाए जा सकते हैं। इसके बाद देखिए कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल केस और reference made by the president under article 143 are decided by bench consisting of at least five जजेस। तो प्रेसिडेंट जो जो है तो जो चीज़ें जो है आर्टिकल 143 से आएंगी। 143 में हम देखते हैं कि यहाँ पे जो है प्रेसिडेंट कोई भी एडवाइस जो है सीक कर सकता है Supreme Court से। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल केसेज में जो रेफरेंस जो है प्रेसिडेंट अंडर आर्टिकल 143 जो है लेंगे वो जो है फाइव जजेस से जो है एटलीस्ट जो है फाइव जजेस से डिसाइड होगा। और सारे केसेस में हम देखते हैं कि सिंगल जजेस और डिवीजन बेंचेज होते हैं जो कि इसमें डिसीजन लेते हैं। जजमेंट जो है डिलीवर्ड होता है ये ओपन कोर्ट में होता है, यानी कि और कोई भी जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। All judgment by majority vote, but if differing then जजेस can give dissenting judgment और ओपिनियन। तो ऑल जजमेंट जो होता है मेजॉरिटी से ही होता है, और जो है मेजॉरिटी ना हो तो ये जो है ओपिनियन जो है उस पर आप एक जो है कंसेंटमेंट पे जो है, जो है नहीं आ पाते हैं, आप जो है एक जो है केस को डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि क्या करना है। जब ये बेंच होता है तो बेंच में क्या होता है कि मेजॉरिटी वोट होता है तभी जाकर जो है इसमें विनिंग होती है। प्रोसीजर ऑफ कोर्ट में जो है हमने ये सारी चीज़ें देखी किस प्रकार जो है ये रूल्स एंड रेगुलेशन इनकी बनी होते हैं, उसके साथ ही जो है ये के जो है कोर्ट जो है चलती है। और Supreme Court जो है ये प्रेसिडेंट के अप्रूवल के बाद जो है इसकी रूल फंक्शनिंग को चेंज कर सकता है, लेकिन अपने से जो है नहीं चेंज कर सकता है, क्योंकि जो है यहाँ जो है प्रेसिडेंट की बैकिंग होती है कि वो जब कहेंगे तभी जाकर जो है ये सारी प्रोसीजर को जो है चेंज किया जा सकता है। इंडिपेंडेंस ऑफ Supreme Court देखें तो ये बहुत सारी पावर से जो है हमें इंडिपेंडेंट बनाया गया है। जैसे ये मोड ऑफ अपॉइंटमेंट है तो जजेज में जो Supreme Court का जो मोड ऑफ अपॉइंटमेंट है, हमने Supreme Court को का जो है जजेज को अपॉइंटमेंट हमने रखा है वो प्रेसिडेंट से रखा है, और प्रेसिडेंट से जो है हमने इसमें कंसल्टेशन उनको देना होगा कि जुडिशरी जो है खुद इसमें जो है कंसल्ट कर रहे हैं जुडिशरी से, जजेस of Supreme Court high court से जो है कंसल्ट कर रहे हैं। और provision, this provision curtails the absolute discretion of the executive. तो ये जो है प्रोविजन क्या करता है, कर्टेल करता है कि एग्जीक्यूटिव ऐसा नहीं कि जो है जो आर्टिकल 74 के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें होती हैं कि ये लोग एडवाइस देते हैं और उसी उसी हिसाब से जो है अपॉइंटमेंट होता है, तो ऐसा है नहीं। ये जो है पूरी तरह से एग्जीक्यूटिव से नहीं चीज़ें चुनकर आती हैं, ये जुडिशरी खुद जो है अपने लोगों को अपॉइंटमेंट करती है। सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर हम देखते हैं कि यहाँ पे दी गई है। रिमूवल प्रोसेस को काफ़ी टफ बना दिया गया, इसीलिए आज तक जो है किसी व्यक्ति को रिमूव नहीं कर पाए हैं लोग। तो जो है ये जो प्रोसीजर है, ये ग्राउंड जो है ये काफ़ी ज़्यादा टफ है, जिसके थ्रू जो है अब तक Supreme Court का जज जो है कभी इम्पोज जो है रिमूव नहीं हो पाया है। फिक्स सर्विस कंडीशन इनकी रख रखी है। टाइम जो है ये जो सैलरीज, अलाउंसेस, प्रिविलेजेज हैं, पेंशन्स हैं, ये Supreme Court डिटरमाइन करती है, लेकिन ये कम नहीं की जा सकती है उनके समय में। हालांकि जो है इमरजेंसी लगी हो तो दूसरी बात है कि उस समय कम किया जा सकता है। एक्सपेंसेस जो चार्ज है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से चार्ज है, यानी कि यहाँ पे वोटिंग जो है वोटिंग नहीं होती है इनके फंड को जो है इनके पैसे को निकालने के लिए, ये कंसोलिडेटेड फंड से अपने आप जो है कट जाते हैं पैसे, तो इनके लिए नॉन वोटेबल जो है ये पैसे होते हैं और आसानी से इनको जो है पैसे मिल जाते हैं, तो कंसोलिडेटेड फंड से चार्ज होते हैं। दूसरी चीज़ की कंडक्ट ऑफ जजेज कैन नॉट बी डिस्कस्ड, तो जो भी जो कंडक्ट ऑफ जजेज है उसको स्टेट लेजिस्लेचर या फिर पार्लियामेंट में डिस्कशन नहीं किया जा सकता है, बशर्ते कि वहाँ जो है इम्पीचमेंट मोशन की बात हो जाए तब तो भाई डिस्कस करना ही पड़ेगा पार्लियामेंट में। Ban on practice after retirement, तो जजेस जो है इनको बैन लगाया गया है कि प्रोहिबिटेड है कि ये जो है आप किसी कोर्ट में जाकर जो है टेरिटरी ऑफ इंडिया के अंडर में जो है आप आ, ये प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं रिटायरमेंट के बाद में। Powers to punish for its contempt, अगर जो है कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करता है, कोई जो है कोर्ट को जो है क्रिटिसाइज़ करता है, तो उस पर जो है कोर्ट जो है सज़ा भी दे सकती है। ये भी पावर जो है पनिश करने की जो जो, जो पावर है वो कोर्ट को दी गई है। Freedom to appointed staff, staff staff जो है इसके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है अपॉइंट कर सकते हैं अपने ऑफिसर्स को, अपने जो भी स्टाफ है उसको जो है ये अपने से अपॉइंट कर सकते हैं। जो भी सर्वेंट्स है Supreme Court के जितने भी लोग हैं वो सारी चीज़ें जो है Supreme Court खुद ही अपॉइंट करती है। Its jurisdiction can not be curtail, इनके जुडिक्शन को जो है कम नहीं किया जा सकता है, कर्टेल नहीं किया जा सकता है। Constitution has guarantee to the Supreme Court jurisdiction of various kind, however the parliament can extend the same, इसको बढ़ाया जा सकता है पार्लियामेंट से। सेपरेशन फ्रॉम एग्जीक्यूटिव, दो कॉन्स्टिट्यूशन ने जो है डायरेक्ट किया है कि स्टेट जो है ये स्टेप्स ले जिससे जो है जुडिशरी एग्जीक्यूटिव को जो है ये सेपरेट करें पब्लिक सर्विसेज के लिए। This means that the executive authority should not possess the judicial powers. Consequently, upon the implementation, the role of executive authorizes in judicial administration came to an end. तो यहाँ पे सेपरेशन ऑफ एग्जीक्यूटिव को हम देखते हैं कि रखा गया है और जो है एग्जीक्यूटिव हमेशा जो है जुडिशियरी से सेपरेट रहेगी। आ, ये चीज़ें जो है स्टेट्स को जो है ये डायरेक्शन दी जाती है। जुडिक्शन जुडिक्शन और पावर Supreme Court की यदि हम देखें तो बहुत सारे जो है पावर और जुडिक्शन होती है, ओरिजिनल जुडिक्शन होती है, रिट जुडिक्शन होती है, अपीलेट जुडिक्शन होती है, एडवाइजरी जुडिक्शन होती है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होता है। तो ये जो जुडिक्शन है ये दूसरे पार्ट में हम कर लेंगे, इतनी चीज़ें जो है हमने की। अब इसके बाद जो है हम कंटिन्यू करेंगे अगले पार्ट में। Okay, thank you.